अगर आप Engineering कर रहे हैं तो और Mechanical Engineering खास करे मैं आपको बता दूँ कि इस सबसे जादे Job Generate करेगा वो है Auto-osseector मैं क्यूं बोला हूं कि सबसे जादे जाब generate करता है क्योंकि Auto- commodity सवल्ट सेक्टर ना बहुत बड़ा process होता है मादला Process जैसे आप कोई कार है Manufacturing हो रही है तो उसके delivery तक का manpower के ज़रूरत होती है although बहुत जादे automation का भी यूज होता है लेकिन ऐसे में अगर देखा जाए कई एक कमाल की चीज़ी यह होती है कि automation जैसी चीज़े उतना effective नहीं है इंडस्री में सिर्फ जहां पर utilization हो सकता था maximum जगह हो चुका है बहुत सारी जगों पर possibility की जा रहे हैं लेकिन वहां नहीं हो पा रहा है ऐसे में manpower requirement है अब देखो जो automate machine भी है उनको भी operate करने के लिए इंजीनियर ही चाहिए without इंजीनियर आप प्रोसीड नहीं कर पाऊगे त कोई और designing जानते हैं 3D designing जानते हैं वो लोग भी इसमें आ सकते हैं designing एक बहुत major part होता है जब भी कोई car bike या कुछ भी launch होता है तो designing बहुत important part role अदा करता है तो उसमें भी काफी importance है उसमें भी चीजे काफी अच्छे से हैं अगर आप designing part पे जाते हैं तो एक काफी अच्छ management भी होता है mechanical engineers का तो वो लोग भी जा सकते हैं उसके अलाम अगर हम बात करें चलो यह सारी चीजे हमने रख दी अब बात करते हैं कि डिजाइन फाइनल होगा है डिजाइन को बात production में जाता है production में जाने से पहले उसके पार्ट होते हैं जैसे हर automobile company मनलो उसके engine है body part है नहां पर लगाने के लिए फिर उठाता है robot automation और वहां automate तरीके से उसको assemble करता है assembling का काम होने के बाद ui testing भी होती है assembling हो जाने के बाद multiple round की testing होती है कोई भी product market में नहीं आ रहा है तो उसमें भी manpower की ज़रूत है उसके बाद फिर testing के बाद बहुत सारी चीज़े होती है sales purchase उसके बाद engineers की जरूरत production engineer की जरूरत different जितना इसली मैंने बोल दिया के assembling हो जाती है assembling होने में भी बहुत सारी step होते है internally ठीक है उसके engine desktop and all the things तो उसमें सारे engineers की जरूरत पड़ती है ऐसे में देखो engineers के जरूरत automobile industry में काफी है कोई भी engineer हो electrical engineer electronics engineer या mechanical tools या production दोनों में तो automobile industry क growth काफी हो रहा है नहीं नहीं SUV जा रही है नहीं नहीं electric कारे आ रही है नहीं electric bike आ रही है तो जो लोग automobile industry में जाना चाते हैं तो latest trend automobile industry का यह IOT है और electric vehicle है बार बार में वीडियो में क्यों बताता हूं क्योंकि आप लोग जानिए IOT, electric vehicle और automation यह तीन चीज़े बहुत important automation का भी use होता है और बड़ी बड़ी कंपनियां जैसे टाटा हो गई मारूति सुचकी हो गई किया हो गई उसके बाद और भी नहीं नहीं कंपनिया मार्केट में आ गई हैं बाइक की बहुत सारी कंपनिया है तो उन सारी कंपनियों में आपके लिए opportunity है लेकिन आपको decide करना कि आप 24,000 लोगों से लाखों लोग प्लांट में चले जाए लाखों सिफ्ट में काम चला है कि बाइट दो तीन तीन चार चार सिफ्ट चलती है तो सिफ्ट वाइट जॉब होता है तो उसमें ये भी होता कि बाइट आपके लिए बहतर है तो ऐसे में manufacturing units काफे इंडिया में बढ़ opportunity है और अगर आप automobile sector में जुड़ते हैं तो आपका career सायथ बहुत अच्छा ग्रो करेगा और आपके लिए multiple opportunity होगी खुब बैस वीडियो आपको पसंद आया होगा जो टोक टेरीग्राम पर वहाँ पी जाके जॉइन करें जिनको भी career counseling चाहिए link description दिया एक बार जाकर के वह लगते हैं आपसा नेक्स वीडियो में थाइंक यू